Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पर, जहां हम बातें करते हैं फैशन, ब्यूटी, लाइफस्टाइल, पूजा पाठ से जुड़े हुए ऑल इन टॉपिक पर, और मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस। तो दोस्तों हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज का वीडियो जो है वो मोक्षदा एकादशी पर है। बहुत सारे लोगों का कमेंट था कि दीदी मोक्षदा एकादशी के लिए वीडियो बना दीजिए, क्या शुभ मुहूर्त है। सो मोक्षदा एकादशी की और भी पूजा विधि कथाएं अपलोड हैं, आप लोग चाहिएगा तो चेक कर लीजिएगा, मैं कम्युनिटी टैब में शेयर कर दूँगी। मोक्षदा एकादशी इस बार कितनी तारीख को है, क्या शुभ तिथि है, कैसे पूजा करनी है, क्या पूजा की विधि है, मैं सब कुछ आपको बता देती हूँ। सो एकादशी की सभी पूजाएं एक जैसी होती हैं, क्योंकि इन एकादशियों में हम भगवान श्री हरि विष्णु, श्री शालिग्राम जी और श्री कृष्ण जी की जो है वो पूजा करते हैं। सो मोक्षदा एकादशी पर भी आप जो है भगवान श्री विष्णु, श्री कृष्ण जी और श्री शालिग्राम जी, लड्डू गोपाल, जो भी आपके पास उपलब्ध है विग्रह, आप इनकी सेवा करें। सो एकादशी के नियम जो भी हैं वो दसवीं तिथि के शाम से ही शुरू हो जाते हैं। हमें शाम को जो है वो सात्विक भोजन लेके, तामसिक चीज़ें नहीं खानी चाहिए, सात्विक सात्विक आहार लेकर मन को स्वच्छ करके अपने व्रत को प्रारंभ करना चाहिए। एकादशी के दिन सुबह में ब्रह्म मुहूर्त में उठ के स्नान इत्यादि करके दैनिक क्रियाओं से निवृत्त होकर मंदिर में आकर मंदिर की साफ सफाई कर कर हमें एक चौकी लगानी चाहिए। पीले रंग का वस्त्र बिछाकर आपके पास अगर शालिग्राम जी, श्री हरि विष्णु जी, लड्डू गोपाल जी जो भी हैं ईश्वर, उनकी स्थापना करें। फोटो है तो फोटो की स्थापना करें, विग्रह है तो विग्रह की स्थापना करें, और अगर नहीं है तो आप मन में ध्यान करके उनको जो है आवाहन दें और स्थापित करें। और फिर कलश की स्थापना करके श्री गणेश जी का सर्वप्रथम पूजन करके आप जो है कलश का पूजन करें। कलश आप दीपक का, नारियल का जो भी रखना चाहते हैं वो रख सकते हैं। बाद में नारियल का हमें विसर्जन करना होता है। और श्री हरि विष्णु जी का है विधि विधान से पूजन करें, जैसे कि उनको स्नान कराना, पीले रंग के वस्त्र अर्पित करना, पीले रंग का जनेऊ चढ़ाना, पीले रंग के जो है वस्त्र उन्हें पहनाकर, पीले रंग का चंदन लगाना, पीले रंग के उन्हें भोग अर्पित करना, पीले रंग के पुष्प अर्पित करना, यह सब उनकी प्रिय चीज़ें जो है वो हम उन्हें अर्पित करते हैं। इस प्रकार से उनके विधान से सेवा करके पूरी विधि के साथ उनकी आरती करें। परिवारजन में सबको आरती वितरित करें। आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं, ओम नमः भगवते वासुदेवाय नमः का जप कर सकते हैं, श्री हरि विष्णु नमः का जप कर सकते हैं। विष्णु भगवान के जो भी मंत्र हैं आप उनका जप कर सकते हैं। पूरे दिन तुलसी दल या तुलसी के पत्तों के साथ या तुलसी की मंजरी के साथ जो है आप उन्हें भोग प्रसाद समर्पित करें, क्योंकि बिना तुलसी के भगवान विष्णु, शालिग्राम जी, कृष्ण जी ये भोग स्वीकार नहीं करते हैं। तो इस बात का ध्यान रखें। पूरे दिन अपना व्रत करें, हो सके तो रात्रि को जागरण करें, नहीं हो सकता है जागरण करना तो जब तक हो सके तब तक जगे। शाम को भी विधान के साथ आरती करके भगवान को भोग प्रसाद अर्पित करके आप भी जो भोग प्रसाद ग्रहण करना चाहते हैं ग्रहण करें। सुबह में उठकर स्नान आदि कर कर दोबारा से जो है भगवान श्री हरि विष्णु का पूजन करके, कलश का अपनी जगह विसर्जन करके, विग्रह को अपनी जगह पहुंचा के, फोटो जो भी है आपके पास ईश्वर का उनको अपनी जगह पहुंचाकर, प्रसाद को जो है सर्वप्रथम ब्राह्मण देवता का, गौ माता का, परिवारजन का प्रसाद निकालने के बाद अपना प्रसाद लें, समस्त लोगों का आशीर्वाद ग्रहण करें और अपने व्रत का पारण करें। बहुत सारे लोग कहते हैं दीदी पारण कैसे करते हैं, मैं ऑलमोस्ट हर वीडियो में बता चुकी हूँ। पारण करने की एक ही विधि है, वो है ये कि हमें तुलसी का पत्ता और इलायची दाने गले में रख के गटकना है, लेकिन उसके पहले गायत्री मंत्र का जप करते हुए। सो गायत्री मंत्र का वैसे तो 108 बार जप किया जाता है, लेकिन अगर आपका क्षमता नहीं है, आप नहीं कर सकते, तो आप सिर्फ तीन बार कर लीजिए। गाम जो गायत्री मंत्र है उसको तीन बार पढ़ लीजिए और उसके बाद आप अपने व्रत का जो है वो पारण करिए। फिर जो भी भोग प्रसाद आपने बनाया है सर्वप्रथम आप उसे ग्रहण करिए और फिर अपना जो भी चाय पानी है उसे आप ले सकते हैं। सो इस बार मोक्षदा एकादशी कब है? सो मोक्षदा एकादशी की तिथि जो है वो तेरह दिसंबर सोमवार की रात नौ बजकर बत्तीस मिनट से शुरू हो जाएगी, जो अगले दिन चौदह दिसंबर को रात ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगी। पारण का समय पंद्रह दिसंबर को सुबह सात बजकर पाँच मिनट से शुरू हो जाएगा और नौ बजकर नौ मिनट के अंदर आपको पारण कर लेना है। सो पारण का जो समय है वो सात बजे से शुरू हो जाएगा और सात बजकर पाँच मिनट से और नौ बजकर नौ मिनट के बीच में ही आपको पारण कर लेना है। एकादशी का व्रत हमें किस दिन करना है? आप एकादशी का व्रत जो है वो चौदह तारीख को करेंगे, ठीक है। मोक्षदा एकादशी का व्रत करने के आपको क्या लाभ है? भगवान श्री हरि विष्णु की साक्षात कृपा आपको जो है वो प्राप्त होती है। आपने अपने जीवन में जो भी, जैसे कि कलयुग का प्रारंभ ही छल कपट ईर्ष्या के साथ हुआ है, मानव इन चीज़ों को लेकर ही उत्पन्न हुआ है। हम किसी व्यक्ति से ऐसे छल कपट रखते हैं, हमारा उससे कोई लेना देना नहीं, वो हमारा रिश्तेदार नहीं, हम पूरी ज़िंदगी उससे कभी नहीं मिलेंगे, लेकिन हम फिर भी उसकी बराबरी करने में लगे हुए हैं, उसको नीचा दिखाने में लगे हुए हैं। तो छोटे मोटे पाप, इस तरीके की ईर्ष्याएं वाली जो भावनाएं हम रखते हैं अपने अंदर, कहीं ना कहीं मन में उस व्यक्ति के लिए बुरे शब्द भी निकल जाते हैं। तो इस प्रकार के अगर हम पाप करते हैं तो आपको एकादशी का व्रत करने से समस्त प्रकार के पापों से जो है वो मुक्ति मिलती है, आपके पूर्वजों को भी मोक्ष मिलता है। मोक्षदा एकादशी का व्रत करने का लाभ आपके अगर पूर्वज भी हैं उन्हें भी प्राप्त होता है, आपके पितृ देवताओं को प्राप्त होता है। सो एकादशी का व्रत ज़रूर करें, भगवान श्री हरि विष्णु की जो है कृपा इससे ज़रूर प्राप्त होती है। बहुत सारे लोगों का कहना, दीदी एकादशी का व्रत कौन कर सकता है? कोई भी कर सकते हैं, लड़के लड़कियाँ, हाँ पुरुष महिलाएं, कोई देखिए पूजा में किसी की पाबंदी नहीं होती है, तो आप कर सकते हैं कोई बिना किसी समस्या के। सो दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। दान का बहुत महत्व होता है एकादशी में। सो एकादशी में आपकी जो भी क्षमता है, मैं कभी आपसे नहीं कहती कि आप ये दान करिए, आप वो दान करिए, आप फला दान करिए, आप ढिका दान करिए। जो आपकी क्षमता है आप अपनी क्षमता के अनुसार दान करिए। अगर आपने आपको ईश्वर ने दस रुपये दिए हैं, अगर उसमें से आप दो रुपये का दान कर सकते हैं तो ज़रूर करिए, क्योंकि जो हम दान करते हैं ना, ठीक उसका डबल हमारे पास लौट के आता है। तो अगर आपके पास पाँच रुपये हैं, आप कोशिश करके उसमें चवन्नी का दान करिए, दस रुपये हैं तो कोशिश करके दो रुपये का दान करिए। सो जितना आप दान करेंगे उतना आपके पास लौट कर ज़रूर आएगा, किसी ना किसी रूप में ही ज़रूर आएगा ज़रूर वो। तो दान जो आपकी क्षमता है उस क्षमता के अंतर्गत दान करें। अगर वस्त्र देने की क्षमता है वस्त्र दें, भोजन देने की क्षमता है भोजन दें, दो रुपये देने की क्षमता है वो दें। ज़रूरतमंदों को दान अवश्य करें। सो चूँकि सर्दी चल रही है, आप किसी को कम्बल, चटाई, कपड़े जो भी है आप दान करिए, जो आपके पास है उसे दान करिए। नया है नया दान करिए, पुराना है पुराना दान करिए, लेकिन दान ज़रूर करिए। डोनेशन इज़ मस्ट होता है, सो डोनेशन ज़रूर दीजिए। ये आपको अपने जीवन में बहुत लाभ देता है। आपके बुरे वक्त में दुआएं काम आती हैं, पैसा कभी-कभी काम नहीं आता है। ये देखिए कोविड के अंतर्गत हमने इस चीज़ को सीखा कि लोगों के पास पैसा था लेकिन ऑक्सीजन जो है वो नहीं मिल रहा था। तो कभी-कभी ऐसा वक्त आता है कि आपके पास पैसा तो होता है लेकिन आपको आशीर्वाद और दुआओं की आवश्यकता ज़्यादा पड़ती है। सो कोशिश करके अच्छा व्यवहार रखें दूसरों के साथ, अच्छा व्यवहार करें। आप अच्छा व्यवहार करेंगे आपको अच्छा व्यवहार प्राप्त होगा। आप किसी के साथ गलत व्यवहार करेंगे आपको भी गलत व्यवहार प्राप्त होगा। किसी से ईर्ष्या रखेंगे तो कोई आपसे भी ईर्ष्या रखेगा और इससे आपका मन जो है वो खिन्न रहेगा। सो दोस्तों अच्छा व्यवहार रखें, अच्छी सोच रखें, अच्छे विचार रखें, इससे भगवान भी प्रसन्न होते हैं और आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। मैं मिलती हूँ आपसे विद न्यू वीडियो, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय दोस्तों, बाय बाय।